राइज एंड शाइन बच्चों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नेमिंग रिएक्शन के बारे में। वो है Friedel craft reaction. ये वीडियो पार्ट नाइन है। Already eight videos naming reaction के मेरे चैनल पे अपलोडेड है, आप चाहें तो जाके प्लेलिस्ट में चेकआउट कर सकते हैं। तो ये जो Friedel craft reaction है ना, ये चार्ल्स फ्रीडल और जेम्स क्राफ्ट ने दी थी, that's why इसको हम Friedel craft reaction भी कहते हैं। अब क्या क्या हमें पॉइंट याद करने हैं कि जो Friedel craft reaction है ना, वो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है, माने कि कोई इलेक्ट्रोफाइल आकर बेंजीन रिंग पे जाके लग जाएगा, ठीक है, या फिर उसके डेरिवेटिव पे जाके लग जाएगा। इसका यूज हम सब्स्टिट्यूएंट कराने के लिए करते हैं बेंजीन रिंग पर या फिर उसके डेरिवेटिव पे। यहाँ पे हम लोग कैटालिस्ट का यूज करने वाले हैं जो कि लुईस एसिड होने वाले हैं, जो कि हमको हेल्प करेंगे इलेक्ट्रोफाइल को जनरेट करने में। तो देखिए ये जो रिएक्शंस होती है ना, ये दो टाइप की होती हैं। तो पहला जो टाइप है वो है आपका alkylation और दूसरा है acylation. इसमें हम लोग एल्काइल ग्रुप का यूज करेंगे और इसमें हम लोग आपके एसाइल ग्रुप का यूज करेंगे। और यहाँ पे जो भी इलेक्ट्रोफाइल होगा, जो भी इलेक्ट्रोफाइल होगा वो आपके बेंजीन रिंग पे जाकर अटैक करेगा और इस तरह का प्रोडक्ट बनाएगा। तो देखिए हमको इलेक्ट्रोफाइल को कैसे आइडेंटिफाई करना है ये भी हमको आना चाहिए। अब जैसे कि हमने आर सी एल यूज करा, यहाँ पे मिथाइल ग्रुप मैंने ले रखा है आर की जगह पर, तो आप भी आर यहाँ पे सपोज कर सकते हैं। अब क्या होता है, लुईस एसिड को कमी होती है इलेक्ट्रॉन्स की, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, और इस वाले सीएल के पास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है, तो ये इस पे जाके अटैक करेगा, तो जिसकी वजह से ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेके जाएगा अपने यहाँ पर और इस पे नहीं बचेंगे और ये इस पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और A L C L four negative बनाएगा। तो ये हमारा इलेक्ट्रोफाइल होने वाला है alkylation के केस में। acylation के केस में क्या होगा, अगेन ये वाला सीएल अपना इलेक्ट्रॉन पेयर लेके जाएगा, A L C L four negative बनेगा, बचेगा क्या, C S three C O positive. तो ये acylation के केस में इलेक्ट्रोफाइल होगा। तो इस तरह से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं इलेक्ट्रोफाइल को। अब देखिए लास्ट में होता क्या है, लास्ट में आ, जो ए एल सी एल फोर है, जो बेंजीन रिंग है या फिर जो उसके डेरिवेटिव है, उसके बाद जो एच होता है ना, वो अपने इलेक्ट्रॉन पेयर दे के जाता है और एच पॉजिटिव के रूप में आता है, और A L C L four negative से रिएक्ट करके एच सी एल बनाएगा और लुईस एसिड लास्ट में एज इट इज वापस आ जाएगा जैसा कि पहले था। इसलिए कैटालिस्ट कहलाता है। कैटालिस्ट की डेफिनेशन तो पता ही होगा ना, any substance which use during the chemical reaction and take part and now next क्या होता है, यहाँ पर मैं आपको समझाती हूँ कि पहले Friedel craft alkylation में क्या होता है। मैंने यहाँ पे बेंजीन का डेरिवेटिव ले रखा है, यहाँ क्लोरोबेंजीन है, इसके पास इलेक्ट्रॉन्स काफी होते हैं तो ये रिंग की तरफ इलेक्ट्रॉन को फेंकेगा, जिसकी वजह से ये ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिव हो जाएंगे। तो अब यहाँ पर आर सी एल और एनहाइड्रस A L C L three मैंने लिया है, तो आर पॉजिटिव यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल होगा, जैसे कि मैंने आपको बता के रखा हुआ है जस्ट बिफोर। तो अब ये आर पॉजिटिव ऑर्थो पोजीशन पे लगेगा और पैरा पोजीशन पर लगेगा। जो पैरा पोजीशन पे लगेगा ना वो हमारा मेजर होगा, ये माइनर होगा। ऐसा क्यों होता है? एक तो ये दूर है काफी, रिपल्शन नहीं हो रहा, सिमेट्रिकल भी है, तो मतलब कि ये ज्यादा परसेंटेज में बनेगा, मेजर का मतलब ये है। acylation में देखिए क्या हो रहा है, Friedel craft acylation में हमने एसाइल ग्रुप लिया है, वहां पे हमने एल्काइल ग्रुप लिया था, बाकी सब कुछ सेम है। अब यहाँ पर जो आपका इलेक्ट्रोफाइल है वो ऑर्थो पोजीशन पे लगेगा एंड पैरा पोजीशन पे लगेगा। जो पैरा पोजीशन वाला है वो मेजर होगा, माने कि ज्यादा परसेंटेज में बनेगा। और यहाँ पर एक्स की जगह पर फ्लोरीन नहीं हो सकता क्योंकि काफी रिएक्टिव होता है ये और एक्सप्लोजिव कर देता है रिएक्शन को। यहाँ पे क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन हो सकता है। बच्चों चैनल पे नए हो, वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और वैल्यूएबल कमेंट्स करना ना भूलिएगा। Bye bye everyone.